यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते नहीं कि दोते नहीं, ये थोड़ा जादा हो गया. तो एक दिन, वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए. और खेलते खेलते, उन में से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक मुए में गिर गया. गिर गया, और जोर जो उसे चीखने चिताने लग गया. तो जो उसको तैरना नहीं आता. अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा, और उसको कोई नजर नहीं आया. उसको कोई नहीं दिखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए. और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी. उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट दिया. और अपने दोस्त को बोला कि पकड़ ले इसको. उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी ताख़त लगा करके पागलों की तरह उसको कीचने लगा. कीचता रहा, कीचता रहा, कीचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने. चोटेशा बच्चे ने, ची हैं, और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी पोप्फड़ा हुआ था, खीसतारा खीसतारा और तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचा ने लिए, जब तक वो बाद ने लिए, अब यहाँ तक तो ठीक था, यहाँ तक तो तो डर भी लग रहा था दर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और ये सब चीजे होई लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घर वालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउं वालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक कि अच्छे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार मुजूर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते अगर तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वजह होगी जिस वज़से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करें उनके पास में गए और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता तो रहा है उसने जा कैसे किया बाल्टी को उठा गर के एक उए में फैका उसके दोस ने बाल्टी को बखड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देख रहा है फिर कुछ देर बाद वो बोले कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं